Everybody, welcome you all to Mission Competition. मैं राहुल गुप्ता आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, हमारा Lucent का सीरीज चल रहा है जिसमें हमने सेट नंबर 4 तक हमने कंप्लीट करवा दिया है, जिसमें था पेज नंबर 41 टू 50 तक करवाया गया था। अगर वो आपने video नहीं देखी है, link डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप जाकर उसको देख लें, या फिर आई बटन में आपको video प्रोवाइड करा दी गई है, आई बटन से भी आप जा सकते हैं, या फिर हमारे चैनल के डिस्क्रिप प्लेलिस्ट में आप जाएँ, वहाँ पे डेडिकेटली Lucent के लिए Lucent वीडियोज़ के रिगार्डिंग में एक प्लेलिस्ट बना दी गई है, जहाँ से आप सारे वीडियोज़ आप देख सकते हैं। बात करते हैं ये वाली जो video है अभी की, जो हमारी ये जो सेशन चलेगा ये होगा पेज नंबर 51 टू 64, ठीक है। बहुत से बच्चे ये बोलते हैं सर 10 पेजेस आप दे रहे हो, क्वेश्चंस बहुत हो सकता है, क्वेश्चंस बहुत हो सकता है। यस my friend, question बिल्कुल बहुत हो सकता है, बट हमारा यहाँ पे कोशिश है कि हम बस एक समरी, हमारी एक कोशिश है कि हम एक समरी आपके सामने लेके आए, ठीक है। आपने अगर वो पेजेस पढ़े हैं तो आपके सामने से एक इंपॉर्टेंट वीवीआई क्वेश्चंस का समरी आपके नज़र के सामने से गुजरेगा, तो आपका सारा जो चैप्टर अगर आपने वो पढ़ा है, पेजेस पढ़े हैं, तो सारे रिकॉल हो जाएंगे। हमारा बस इतना ही मकसद है। दूसरी बात, हम बहुत जल्द, बहुत जल्द, मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूँ, बहुत जल्द हमारा Lucent के रिगार्डिंग में हर एक पर्टिकुलरली सब्जेक्ट और हर एक पर्टिकुलरली चैप्टर वाइज वीडियोस आएंगे। आप don't worry, आप घबराइए मत। वीवीआई क्वेश्चंस के, एमसीक्यू क्वेश्चंस के चैप्टर वाइज हम आपके लिए इसमें लगे हुए हैं और आपके लिए बहुत जल्द Lucent के रिगार्डिंग में सारे आएंगे चैप्टर वाइज, ठीक है। पेजेस वाइज नहीं आएंगे, चैप्टर वाइज, हर एक चैप्टर वाइज, ठीक है। और आज आपको एक और जो महत्वपूर्ण आंदोलन जो है, भारतीय आंदोलन, जो महत्वपूर्ण आंदोलन है, बिल्कुल अंग्रेज जब भारत में आए, अंग्रेजों का जब शासन स्टार्ट हुआ और भारत छोड़ने तक जो भी महत्वपूर्ण आंदोलन है जिससे रिगार्डिंग में क्वेश्चंस आते हैं, वीवीआई आंदोलन, वो सारे के सारे आज आपको वो video वो भी प्राप्त होगा। तो हमारे चैनल साथ बने रहे। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करें भैया, आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट सारे जो कंटेंट है वो मिलते रहेंगे एग्जाम रिगार्डिंग। चलिए आज का जो video है ये पेज नंबर 51 टू 64, हम इसको फटाफट से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, बिना देरी के। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हम उठाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारत भारतीयों के लिए नारा किसके द्वारा दिया गया? तो यहाँ पे देखिए ऑप्शंस में आत्मीय समाज है, देव समाज है, ब्रह्म समाज है, आर्य समाज है। लेकिन भाई यहाँ अगर ऑप्शन वाइज जाएं तो हमारा आर्य समाज सही होगा, यानी दयानंद सरस्वती जी ने दिया था, ठीक है। Option number 1 is our absolute correct. 2 देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे हर्मिट ऑफ शिमला के नाम से जाना जाता है? करेक्ट हो जाएगा option number B, A O Hume को हर्मिट ऑफ शिमला के नाम से जाना जाता है, ठीक है। 3 देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? करेक्ट हो जाएगा option number C, Badruddin Tyabji. अब आप लोग यहाँ जितने भी क्वेश्चंस आप देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, आप सारे के सारे, आप लोगों से अपील है कि आप अपना स्कोर जरूर से जरूर कमेंट में बताएं। और बहुत सारे बच्चे ये बोलते हैं कि सर एक्सप्लेन करें, एक्सप्लेन करें, तो दोस्तों एक्सप्लेन करने में कोई दिक्कत नहीं है, बट होता क्या है, ये सारे क्विक रिवीजन के तौर पे ये वीडियोस आपको प्रोवाइड की जा रही है। अगर मैं इसमें भी एक्सप्लेन करने बैठूँ तो video लंबा चला जाएगा, ठीक है। तो कोशिश है कि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करवाया जाए और video ज़्यादा लेंदी ना बनाया जाए, बस यही प्रयास होता है। इसलिए फटाफट मैं बस आपको आंसर बताता हूँ और निकल जाता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप इस बात को समझेंगे। और अगर एक्सप्लेन वाली video चाहिए तो मैंने आपको जैसा कि बताया है, बहुत जल्द हमारा डिटेल video आने वाला है lucent के सारे चैप्टर वाइज। जैसा कि बच्चों का डिमांड हो रहा है lucent के लिए, तो lucent का हम चैप्टर वाइज बिल्कुल आपके लिए वीडियोस लेके आ रहे हैं, don't worry. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? यहाँ पे देखिए विश्व भारती रविंद्रनाथ टैगोर है, शारदा सदन महात्मा गांधी है, बालिका विद्यालय ज्योतिबा फुले है और इंडियन लीग शिशिर कुमार घोष, शारदा सदन जो है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा आंसर जो करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, शारदा सदन रामाबाई हो जाएगा, ठीक है। तो शारदा सदन की जो स्थापना की थी वो श्रीमती रामाबाई ने की थी, ठीक है। ऑप्शन नंबर फाइव देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, I am sorry, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, ठीक है। यहाँ पे देखिए होम रूल लीग एक राजनीतिक दल थी, ठीक बात है। एनी बेसेंट ने उन्नीस सौ सोलह में मद्रास में होम रूल लीग की, होम रूल लीग आंदोलन का प्रारंभ किया था, ठीक बात है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट में क्या बोला जा रहा है कि इंग्लैंड के तर्ज पर एनी बेसेंट ने होम रूल की स्थापना की थी। तो यहाँ जो है हमारा एक करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। पहला और दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो इंग्लैंड के तर्ज पे नहीं, आयरलैंड के तर्ज पे एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना की थी और तिलक ने भारत में होम रूल लीग की स्थापना की, ठीक है। चलिए सिक्स देखते हैं। सिक्स में क्या बोला जा रहा है, दयानंद ने सत्यार्थ प्रकाश की रचना मूलतः किस भाषा में की थी? करेक्ट जो है हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये हमारा सही हो जाएगा, हिंदी भाषा में इन्होंने की थी, ठीक है। सेवन देखते हैं, सेवन में क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना पहले घटित हुई थी? करेक्ट जो हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, होम रूल आंदोलन जो है इन सब में, इन सब में पहले घटित हुई थी, ठीक है। ईयर कौन सी है, कौन से ईयर में होम रूल की स्थापना हुई थी, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, घटित हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं question number eight. Question number eight में क्या बोला, प्रथम गोलमेज सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया था? करेक्ट जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में किया गया था, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, क्या बोला जा रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पहले अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 72 ने। इसमें महिलाओं की संख्या कितनी थी ये आपको कमेंट करके जरूर से जरूर बताना है, ठीक है। टेन देखते हैं, टेन में क्या बोला जा रहा है, देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? करेक्ट हो जाएगा option number B Gopal Krishna Gokhale ने की थी। कहाँ पे हुआ था ये बताना है आपको, ठीक है। इलेवन देखते हैं, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसके द्वारा दिया गया? करेक्ट जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बारदोली की महिलाओं द्वारा, ठीक है। बारदोली की महिलाओं द्वारा तो दिया गया, किस सत्याग्रह के बाद दिया गया ये आपको बताना है। अब आप मेरे को बताओगे कि सर आप जो है खुद आंसर नहीं बता रहे हैं, भैया ऐसा है कि पेजेस मैंने आपको दे, पेजेस जो हैं आपको यहाँ पे करवाए जा रहे हैं टेन, तो उसके रिगार्डिंग चलो ठीक है फिफ्टी क्वेश्चन है, लेकिन इसके रिगार्डिंग मैं आपको और अलग अलग क्वेश्चन भी पूछूँगा जिससे कि आपका भी जो है अदर क्वेश्चंस का रिगार्डिंग और भी रिकॉल होंगे चीज़ें, तो आप उसका आंसर सर्च करें, ढूंढें, तो आप उसके रिगार्डिंग में बहुत सारी चीज़ें जानेंगे, तो आपका बहुत सी चीज़ें क्लियर भी होंगी, ठीक है। चलिए आंसर करना ना भूलें कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट की ओर देखते हैं हम लोग, भारत संघ यानी इंडियन एसोसिएशन की स्थापना किसने की? करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने, ठीक है। थर्टीन देखते हैं, 1930 का शारदा एक्ट द्वारा विवाह के लिए लड़कियों एवं लड़कों की न्यूनतम आयु निर्धारित किया गया था, कितना?
करेक्ट हो जाएगा थर्टीन का ये हो जाएगा चौदह और अट्ठारह। अब बताना है आपको ये है कि किस एक्ट के बाद न्यूनतम जो एज लड़का और लड़की का शादी के लिए किया गया अट्ठारह और इक्कीस, ये किस एक्ट के बाद किया गया है, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किस गवर्नर जनरल ने के कार्यकाल में शिशुवध प्रतिबंधित किया गया? करेक्ट जो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, इरविन के शासनकाल में, ठीक है। फिफ्टीन देखते हैं, बिंबिसार ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, राजगीर में बिंबिसार ने अपनी राजधानी बनाई थी, ठीक है। भारत का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? करेक्ट जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बंगाल गजट। किसके द्वारा शुरू किया गया कमेंट करके जरूर आपको बताना है, ठीक है। सेवनटीन देखते हैं, निम्न में से किस युद्ध में बाबर ने मोदनी राय को हराया था? करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चंदेरी के युद्ध में बाबर ने मोदनी राय को हराया था। आपके लिए होमवर्क इस क्वेश्चन से रिलेटेड ये है कि बाबर का जो है ना भारत में ताजपोशी कब हुआ और बाबर की मृत्यु कब हुई, ये आपको कमेंट करके बताना है। एटीन देखते हैं, भारत में सर्वप्रथम प्रेस की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पुर्तगालियों के द्वारा ये किया गया था, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में कौन सा आयोग कर्जन से संबंधित नहीं है? करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बटलर समिति, ठीक है। तो बटलर जो आयोग है ना, इसकी स्थापना कर्जन नहीं इरविन के द्वारा किया गया था, ठीक, याद रखें, ठीक है। ट्वेंटी देखते हैं, ट्वेंटी में क्या बोला जा रहा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? करेक्ट हो जाएगा option number D, Lord Dufferin Bharat का वायसराय तब था। ट्वेंटी वन देखते हैं क्या बोला जा रहा है। ट्वेंटी वन में थोड़ा सा जूम आउट कर दूं मैं, ओहो ओके, चलिए आ गया सब, बहुत ज़्यादा छोटा हो गया क्या, ओह ओके फिक्स। चलिए निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी, ठीक है। राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूले था, ठीक। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सबसे युवा अध्यक्ष रास बिहारी घोष थे, ठीक है। इसमें जो करेक्ट जो है उसमें उसमें विचार करना है, ठीक है। करेक्ट जो हमारा यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर हमारा देखिए फर्स्ट सही है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी, और सेकंड जो यहाँ पे बोला जा रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष जॉर्ज यूले थे। ये दोनों स्टेटमेंट सही है, हमारा ऑप्शन नंबर ए एब्सोल्यूट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए ट्वेंटी टू की ओर बढ़ते हैं हम। ओके थोड़ा सा जूम कर दूं इसको थोड़ा सा और, बहुत सही। हम्म चलिए निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे अधिक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन संपन्न हुआ? करेक्ट जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कोलकाता में, ठीक है। टोटल कितने हुए थे? दस अधिवेशन यहाँ पे हो चुका है, मतलब हुआ था टोटल मिला के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं ट्वेंटी थ्री। हम्म निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बने?
करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बाल गंगाधर तिलक जी जो है ना कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं बने थे, ठीक है। चलिए आपके लिए होमवर्क एक और भी है कि नरम दल और गरम दल जिसकी बात हमेशा की जाती थी, जिसमें जिस वजह से कांग्रेस में दरार पड़ा, नरम दल और गरम दल दो गुटों में बट गई। तो गरम दल में कौन-कौन से नेता थे, कौन-कौन से उसके मेंबर्स थे, ये आपको बताना है, और नरम दल में कौन-कौन नेता थे, कौन-कौन मेंबर थे, ये आपको कमेंट करके बताना है। ये आपके लिए इस क्वेश्चन से रिगार्डिंग होमवर्क है, ठीक है। 24 देखते हैं, 24 में क्या बोला जा रहा है, निम्न, निम्न में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने यह नारा दिया था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। करेक्ट जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा, लखनऊ अधिवेशन 1960 में इन्होंने ये कहा था। 25 देखते हैं, 25 क्या बोला जा रहा है, निम्न में से कौन सा मिलान जो है सो गलत है, ठीक है, कौन सा मिलान गलत है, तो यहाँ पे जो है हमारा मिलान देखिए आज़ाद हिंद फौज सुभाष चंद्र बोस जो है ये मिलान गलत है, ठीक है। आज़ाद हिंद फौज जो है रास बिहारी बोस ने स्टार्ट किया था और आज़ाद हिंद सरकार सुभाष चंद्र बोस ने स्टार्ट किया था, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो है, निम्न में से किसका बचपन का नाम मूल शंकर था? करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दयानंद सरस्वती के बचपन का नाम मूल शंकर था। आपके लिए होमवर्क इस क्वेश्चन रिगार्डिंग ये है कि दयानंद सरस्वती के द्वारा स्थापित किया गया कौन-कौन संस्था थे, ठीक है, और दयानंद सरस्वती के द्वारा बेहतरीन किए गए कामों का उल्लेख आपको कमेंट बॉक्स में करना है, ठीक है। हमारा क्वेश्चन नंबर 27, कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल किसे समर्पित है? करेक्ट जो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, स्वामी विवेकानंद सरस्वती को यह समर्पित है, ठीक है। 28 देखते हैं, मुंबई आईएनएस तलवार के सैनिक द्वारा नौसेना का विद्रोह कब हुआ था? करेक्ट जो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 1946 में। आपके लिए ये होमवर्क है, आपको ये बताना है कि किसके रीजन में ये हुआ था ये विद्रोह, ठीक है। चलिए 29 देखते हैं, पुनर्जागरण प्रारंभ हुआ था कब? करेक्ट जो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इटली से पुनर्जागरण प्रारंभ हुआ था, ठीक है। और my friends, अगर आपको इस किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग कोई बात बोली जा रही है कि इसका आप आंसर करें, I know कि बहुत से बच्चे असमर्थ होंगे आंसर देने में, नहीं जानते होंगे, तो यही तो भाई, यही तो फन है। आप उसको सर्च करो, ढूंढो, अपने स्तर से ढूंढो, किताबों में ढूंढो, गूगल पे ढूंढो, और जब आप उसको ढूंढोगे तो उसके रिगार्डिंग आपको बहुत से फैक्ट्स जानने मिलेंगे, जो कि आपको एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको बहुत से चीज़ें आपकी प्रिपेयर हो जाएंगी और आपको बहुत से नॉलेज मिलेंगे। तो आप जरूर से जरूर उस क्वेश्चन के रिगार्डिंग जो आपको पूछा जा रहा है, जरूर जरूर उसका आप लोग आंसर करें, ठीक है। तो पुनर्जागरण प्रारंभ हुआ था कहाँ से? तो ये करेक्ट हो जाएगा इटली से पुनर्जागरण प्रारंभ हुआ था, ठीक है। 30 देखते हैं, सप्तवर्षीय सप्तवर्षीय युद्ध किन दो देशों के बीच हुआ था? करेक्ट हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में ये हुआ था सप्तवर्षीय युद्ध, ठीक है। बोस्टन टी पार्टी घटना कब घटी थी?
करेक्ट जो हो जाएगा हमारा option number A absolute correct हो जाएगा। 1773 में बोस्टन टी पार्टी घटना घटी थी, ठीक है। कहाँ पे घटी थी ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलो वैसे मैं आपको इसको छोटा सा हिंट दे दूं कि यूएसए में ये हुआ था, ठीक है, लेकिन इसका कॉज क्या था, बोस्टन टी पार्टी एक्चुअली है क्या, या आप मेरे को ज़रूर से ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। आप बताओगे तो ठीक है, अदरवाइज इससे रिलेटेड बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, मैं आपको अगली video में जरूर जरूर इसका स्टोरी बताऊंगा, ठीक है। थर्टी टू देखते हैं, अमेरिका की प्रथम लिखित संविधान कब लागू हुई था हुआ था? तो इसका जो हो जाएगा हमारा देखिए 1756 है, और यहाँ पे और ऑप्शंस देख लें हम, 1789 है, 1805 है और 1889 है। करेक्ट जो हमारा यहाँ पे हो जाएगा option number B absolute correct हो जाएगा, ठीक है। सत्रह सौ नवासी में है ना अमेरिका की जो है ना प्रथम लिखित संविधान लागू हुआ था सत्रह सौ नवासी में, ठीक है। थर्टी थ्री देखते हैं, नेपोलियन ने किसे बनियों का देश कहा था? नेपोलियन बोनापार्ट ने किसे बनियों का देश कहा था? करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा, इंग्लैंड को नेपोलियन बोनापार्ट ने बनियों का देश कहा था। थर्टी फोर देखते हैं, वैज्ञानिक समाजवाद के संस्थापक कार्ल मार्क्स किस देश के निवासी थे? करेक्ट जो हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जर्मनी के निवासी थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं थर्टी फाइव, जापान में साम्राज्यवाद का सबसे पहला शिकार कौन सा देश हुआ था? करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चीन हो जाएगा, ठीक है। तो जापान के साम्राज्यवाद का सबसे पहला शिकार चाइना ही हुआ था, ये याद रखें आप लोग। नेक्स्ट थर्टी सिक्स देखते हैं, थर्टी सिक्स में क्या बोला जा रहा है, सेकेंड वर्ल्ड वार यानी द्वितीय विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री निम्न में से कौन था? करेक्ट जो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, विंस्टन चर्चिल था, ठीक है, उस टाइम। थर्टी सेवन देखते हैं क्या बोला जा रहा है, निम्न में से किसका पुराना नाम कस्तुस्तुनिया था? करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इस्तानबुल का पुराना नाम जो है ना, पुराना नाम कस्तुस्तुनिया था, इस्तानबुल इसका नया नाम है। और इस्तानबुल किस कंट्री में है ये आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, ठीक है। बहुत फेमस जगह है और वो कंट्री भी बहुत फेमस है, हमेशा न्यूज़ में, सुर्खियों में, अपने विवादों के वजह से या अपने कुछ कृत्यों की वजह से जरूर वो देश बना रहता है। मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि वो मुस्लिम कंट्री है, ठीक है। कौन सी कंट्री है, कहाँ पे, किस कंट्री में इस्तानबुल है, ये आपको जरूर से जरूर बताना है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम थर्टी एट। थर्टी एट में देखिए, इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसके द्वारा किया गया? करेक्ट जो हमारा हो जाएगा option number D absolute correct हो जाएगा, रास बिहारी बोस के द्वारा इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की गई। थर्टी नाइन देखते हैं, कांग्रेस ने किसकी अध्यक्षता में भारत छोड़ो प्रस्ताव को प्रस्तावित किया था? ठीक है, तो महात्मा गांधी हैं यहाँ पे, और हमारे नेक्स्ट है अबुल कलाम आज़ाद हैं, जवाहरलाल नेहरू हैं और गोपाल कृष्ण गोखले हैं। तो यहाँ जो करेक्ट हमारा हो जाएगा option number B absolute correct हो जाएगा, Jawaharlal I am sorry option number B हमारा सही हो जाएगा, जवाहरलाल सॉरी अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा ये किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट और हमारा आखिरी क्वेश्चन है, मुसलमानों के, मुसलमानों को अंग्रेजी शिक्षा और आधुनिकीकरण की ओर ले जाने का श्रेय सर्वप्रथम किसे जाता है? करेक्ट हो जाएगा option number C, sir Syed Ahmad Khan को ये जाता है। और सैयद अहमद खां के द्वारा एक बहुत ही फेमस एक यूनिवर्सिटी कॉलेज की स्थापना की गई। वो कॉलेज कौन है, उसका क्या नाम है, कहाँ पे है, आपको कमेंट बॉक्स में जरूर जरूर बताना है। तो दोस्तों ये था हमारा Lucent का सेट नंबर फाइव, पेज नंबर 51 से 64 तक। उम्मीद करता हूँ ये आपको जो सेट है ये काफ़ी पसंद आया है और क्वेश्चन से रिगार्डिंग जितने भी हमने क्वेश्चन आपसे पूछे हैं उम्मीद करता हूँ आप सब उसके आंसर जरूर जरूर बताएंगे। और उसके रिगार्डिंग I know आपके पास अगर बुक में ना मिले गूगल करें और ये आर्टिकल्स आप ढूंढें तो आपका इसके रिगार्डिंग में और भी ज़्यादा और भी बहुत सारी तैयारियां होंगी, बहुत से नॉलेज आपको मिलेंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया एक इनिशिएटिव है हमारे द्वारा। I don't know आपको ये कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही, फिलहाल के लिए बस इतना ही। आपको और अब दिन में एक दो और video आने वाली है हमारी, ठीक है, राष्ट्रीय आंदोलन से रिगार्डिंग, तो वो आप ज़रूर से ज़रूर देखें और अपने फ्रेंड्स में ज़रूर ज़रूर शेयर करें। तो अभी के लिए बस इतना ही। Till then take care, bye bye and God bless you all.